मुझे बॉलिवुड से भी इस चीज में शिकायत हैं क्योंकि हमारे बॉलिवुड में पैरेंट्स के जो मैं 90 की मुवीज का अगर मैं बात करूं तब से मैं देखती हा रही हूं कि पैरेंट्स के खिलाब जाके बगावत करके भाग के शादी करने को बहुत जादा ग्लैमराइज किया गया है कभी भी कोई भी क्रिमिनल आम तौर पे सडनली एक दिन में क्रिमिनल नहीं बन जाता जैसे कहते हैं तो ऐसे ही क्रिमिनल की क्रिमिनालिटी और उसकी हरकते शुरू सामने आया जहां पर एक व्यक्ति ने अपने लिविन पार्टना की ना सिर्फ अकी उसकी श्रव की कई टुकड़े कर दिये और उसे अठारा दिनों तक अलग-अलग जिगवों पर ठिकाने लगाया हम बात कर रहे हैं श्रदह मर्डर केस की और उस पर बात करने के लिए हमा सिर्फ जिससे वो प्यार करने के दावे करता है उसकी हत्या की बलकि हत्या के बाद एक ऐसी साज़िश की की सारे सुबूत मिच जाएं क्या इसका किसी व्यक्ति के दिमागी संतूरंद से कोई रिष्टा हो सकता है क्या कुछ उसके दिमाग में ऐसा चल रहा था ये सिर्फ एक खत्या नहीं बलकि पूरी प्लान की हुई उसकी साजिश्टी जिसको उसने तरीके सेंजाल दिया है इसको आप क्या पहींगी पहली बात मैं कहूंगी यह बहुत ही डेलिकेट मुद्दा है बहुत ही हम नाजुक मुद्दे से डील कर रहे हैं तो यह आपके चानल का बहु व्यक्त कर सकती हूं और उनमें कोई अग्री करें न करें क्योंकि इस वेरी इस वेरी सेंसिटेव और इसके बहुत सारे रिलेजियस पॉलिटिकल बहुत सारे रिक परकेशन्स भी हो सकते हैं लेकिन अगर हम इसमें घबरा गए तो हम शायद सुधार नहीं कर पाएंगे तो जुनों ने ये वार्दा की है जब तक हम उनका मेडिकल इजामिनेशन नहीं करते तब तक ये कह पाना गलत होगा कि वो मांसिक रोगी है लेकिन उनकी इस हरकत से जो एक घिनौनी ही नहीं सिरफ ये एक वीभत सरकत थी इतना मैं दावे के साथ है सकती हूं कि मांसिक विकरत वाले जो elements है वो थे ये normal thinking वाला इंसान करी नहीं सकता और रोग है या personality disorder है नौर्मल नहीं है और दुख की बात ये है कि वो लड़की अब जो मैंने details जो news के द्वारा ही gather करे कि वो लड़की प्यार में पढ़ गई और वो इन चीजों को पहचान नहीं पाई डेफिनिटली इंसान के intentions अच्छे नहीं थे इस इंसान के साथ ये इंसान ऐसा नहीं था कि उसके साथ रिष्टा रखा जाए और प्यार का जैसे आपने का वो दावा करता था तो उसे इंफाच हो सकता है उस आपनी को भी infatuation हो हम उसे प्यार नगा है क्या पता उसे इंफाच्वेशन हो जो की बदल गया तो ऐसी कुछ ऐसी पी conditions होती है जिसमें person बड़ा impulsive होता है एक मिनट प्यार में पढ़ जाता है तो बहुत चीज़ें होती है हम उस चीज को शायब प्यार ना कहके infatuation कहें तो बहतर होगा क्योंकि हम हम exactly चीज नहीं जानते और इस हरकते करने वाली चीज को हम प्यार का नाम देना भी नहीं चाहेंगे दुख यह है कि वह लड़की चीज नहीं पहचाने निउस में मैंने यह भी सुना कि उस लड़की के प्यार में पढ़के या प्रभाव में आके तो मैं यह कहना चाहूंगी कि इस उम्र की लड़किया या जो जैसे प्यूबर्टी हमारी 13-14 साल में अचीव हो जाती है आप sexually mature हो जाते हो और आपकी needs develop हो जाते हैं लेकिन हमारे सोसाइटी के नियम कानून ऐसे हैं कि आप mentally prepared नहीं हो तो आप शादी 18 साल से पहले नहीं करोगे और आजकल मानने ता यह है कि अपने पैरों पे खड़े होकर करोगे तो puberty sexual needs develop हो गई लेकिन शादी तक बीच में वो vulnerable face रहे गया जिसमें बहुत ज़ादा guidance की जरूरत है sexual needs को आप कैसे address करो बहुत delicately उनको address करनी की जरूरत है जिसमें parents का भी रोलाता है समाज का भी रोलाता है और मैं थोड़ा सा controversial चीज कहूंगी कि मुझे Bollywood से भी इस चीज में शिकायत है क्योंकि हमारे Bollywood में parents के जो मैं 90's की movies का अगर मैं बात करूँ तब से मैं देखती हा रही हूं कि parents के खिलाव जाके बगावत करके भाग के शादी करने को बहुत जादा glamorize किया गया है अगला सवाल आपसे है क्योंकि जब वो खुलासे कर रहा था है और कि आफताब अमीन पुना वाला जिस शक्स ने इस वारदात को अंजाम दिया उसने कुबूला है पुलिस के सामने ऐसा दिल्ले पुलिस ते जानकारी दी है और मीले रिपूर्ट्स ये भी कहते हैं कि दिल्ले पुलिस के सामने उसने ये भी कुबूला है कि उसने किसी शो से प्रभावित होकर इस वारदात को अंजाम दिया और वारदात को अंजाम देने के बाद उसने किसी शो से प्रभावित होकर ही सुबूत मिटाने की कोशिश उसमें क्राइम वेब सीरीज भी बहुत जादा होती है जिसको बहुत जादा लोग देखते हैं और ऐसे कंटेंट को बहुत कंज्यूम करते हैं उसका प्रभाव भी बचों पर या फिर अधर हैं उन पर पढ़ रहा है तो उसको आप कैसे देखते हैं इसमें मीडिया की सेंसर की बहुत जादा जिम्मेदारी है जब से OTT प्लाटफर्म आया है तब से मोबाइल फोन और OTT छोटे-छोटे जो वायस कभी नहीं है उन बच्चों के हाथ में पहुच गया है और वो क्या कंटेंट देख रहे हैं हमें उनको फिल्टर कर पाना पेरेंट्स के लिए बहुत म गलत कॉंटेंट को अलाओ ना करें प्रमोट ना करें और इस चीज को गंबीड़ता से लें क्योंकि यह सिरफ हाइफाई या हाइली एजुकेटेड लोग कंज्यूम नहीं करें समझदार लोग कंज्यूम नहीं करें गाउं के बच्चे कम पढ़े लिखे लोग हर तरह की ल आम इंसान, गर्ल स्कूलमें पढ़ने वाले बक्चे, जिनको लड़कों से जिनका इंटरैक्शन नहीं है, छोटे उद मुर के लड़के टीनेज लड़के जिनका लड़कियों से बहुत इंटरैक्शन हैं हो इन चीजों के प्रभाव में आते हैं, यह हमारी जिम्मदारी ह है कि हम और अगर हमारी लीगल अथोरिटी इन चीजों पर आक्ट नहीं करती हैं तो हमें हमें हमारा समाज का यह रिस्पॉंसिबिलिटी है कि हम दबाव डालें एंजी ओस बहुत सारे माध्यम हैं कि हमारे कॉंटेंट को प्यॉर तरीके से और पॉजिटिव तरीके से दिया जाए और अगैं फ्रीडम एक्स्प्रेशन के गार्व में रूब्रिक में आप कुछ भी नहीं दिखा सकते हैं तो यह बहुत ज़रूरी है क्राइम अगर आप दिखा रहे हो तो कभी क्रिमिनल्स को एक और चीज डॉन जैसे मूवी थी तो अब मैं एक बहुत किसी मूवी की खिलाफ बोल रहे हूं कोई बात नहीं लेकिन अगर किसी का फायदा होते तो क्या गलत बात है लेकिन डॉन मूवी में डॉन को ग्लामराइज किया गया कि गैंस्टर्स को हमां एक द उनमें कूल बनने वाला एलेमेंट आने लगता है और उनको यह लगता है कि हम गलग काम भी करें लेकिन अगर हमने कुछ काम अच्छत दे तो सारे मार्फ होगे मूवी में भी तो ऐसे हुआ था तो हमें ये भी जो किसी भी मूवी ओटीटी का अजेंडा है आप किस तरह से पोट्रे कर रहे हो किसी कम्यूनिटी को किसी तरह से पोट्रे कर रहे हो या किसी एक्ट को या स्पेशली क्राइम को किस तरह से पोट्रे कर रहे हो क्राइम को ग्लामराइज तो नहीं कर रहे हो वह बहुत जरूरी है और स्पेशली गांग्स्टर टाइप मूवी में I have an objection कि it should not be glamorized and ultimately it should not be a place because there is a place like this where there is a anger when there is a little bit of anger and there is a lot of anger because there is a lot of anger there are many murders or these murders and we are talking about how we become our enemies which was given to love you can also think about it and then after this murder you can also think about it we are talking about it how do you think about it how do you think about it whether it is a disease what do you think about it or the patience or the heat of the moment we will protect you we have told you how many possibilities can happen but you have said that you have become your enemy so our responsibility is that sometimes if we think that there is a mental disorder or criminal elements so this is not one it is not one it is not one it is not one it is not one red flags usually there are indicators you have to suspect you have to suspect तो वो अपनी girlfriend को अपनी family से अलग करके खुश नहीं रहेगा वो चाहेगा कि खुशी-खुशी रिष्टा आगे चले और वो अपनी family अपने social support से कटे ना और यह लड़की की भी बेवकूफी है बेवकूफी नहीं नादानी है कि आप आप किसी भी रौ में बह गए आपने अपने इतने बड़े बचपन से जो आपका social support है आपने एक मिनट में उससे अलग कर दिया और movies और इन सब के और प्यार के जो वो हैं मतलब dreams होते हैं जो pictureों में दिखाते हैं कि घर से बगावत करके शादी करना है भाग जाना किसी किसा आता है करने देते तूप पर आए मर्दों से बात नहीं करने देते जॉब नहीं करने देते कभी-कभी इस शक्से की तुम किस दूसरे मर्दों से बात करोगी या उनको और तरीके की insecurities होती है तो यह paranoia के science हो सकते हैं यह मांसिक बिमारी के लक्षन है यह हो सकते हैं Paranoid Personality Disorder वाले जो लोग होते हैं वो कई बार देखने में अपनी जो दिंचर्या है और जो उनका social occupational functioning है वो normal maintain कर लेते हैं तो कई लोग कहेंगे और यह तो normal है इसमें क्या दिक्त है लेडी में हो सकता है problem हो हो सकता है उसका ही character खराब हो लेकिन वो बड़ा वो है delicate time है हमें उ इस तरही की problem आ रही है तो expert के पास लेके जाएं और एक से लड़की के character पर शक्त ना करें यह भी हमें open mind रखना है कि अगर मर्द शक्की मिजास का हो रहा है तो क्या पता हुसे मानसिक रोग हो नशे का सेवन अगर कर रहा है कोई definitely अपने में problem है और आजकल cannabis को जो की metros वग इन सबके सेवन से मानसिक संतुलन बिगड़ता है और इस तरह की वारदाते होने की संभावना या मानसिक बिमारी हो जाने की संभावना बढ़ जाती है और जो सबसे तीवर इनमें रोग है वो है schizofrenia जो शक्क की बिमारी है कई बार हमने देखा गया है कि इस तरह से जिससे हम कहते हैं इस तरह की बिमारियों में भी लोग इस तरह की हरकतें कर सकते हैं तो हमें इन सब चीजों की जो हमने लक्षनों की बात करी हमारा काम सोसाइटी में as a common person बिमारी डाइग्नोस करना नहीं है लेकिन सतर्क रहनाएं की अगर possibility लग रही है तो आम लक्षनों से अफगत रहें और तुरंट professional help लें अगर हमें जराबी suspicion है खुड डाइग्नोस करने की जिम्मदारी हमारी में बिल्कुल है मिका जी बहुत बार ऐसा होता है कि व्यक्ति नहीं पहचान पाता कि उसको mental disorder है भी या फिर नहीं और कई बार गुसा बहुत ज्यादा आता है त दिसक्ता की वार्दाट को अंजाब दे दिया गुसा कंट्रोल करने के लिए क्या कर सकते है लिए गुस्ते की वजह जानना जरूरी है कब से गुस्ता आ रहा है क्या ये सड़न चेंज है कोई stressor है कभी-कभी depression में भी उल्टा गुस्ता आ सकता है कभी-कभी मानसिक रोग मे भी गुस्सा आ सकता है और नशे से गुस्सा आ सकता है कभी-कभी personality का part भी हो सकता है गुस्सा अगर sudden changes है तो तो या कोई भी वज़ा है अगर गुस्सा आपकी जिंदगी में problem create कर रहा है आप professional के पास जाए हेल्प लीजे हमारे पास बहुत सारे options है हमारे पास कुछ दवायां होती है जो कि anti-aggression medicines होती है जो कि aggression कम करती है अगर हम वो दे रहे हैं तो मरीज को इस बात को assurance लेनी चाहिए और हम अगर मेरी OPD में कोई आता है तो यह मेरी जिम्मेदारी है उसे assure करना कि मैं उससे blame नहीं कर रही है मैं उससे help कर रही हूं कई वह लोग defensive हो जाते हैं नहीं नहीं हमें इतना गुस्ता नहीं हमें दवाई की ज़ुरत नहीं है हमारे पास mood stabilizers भी है जो mood को stable करती है mood swings जिन में गुस्ता आ सकता है वह भी stable करती है और lastly हमारे पास psychotherapy भी है counseling भी है जिसमें anger management technique सिखाई जाती है लेकिन अगर बहुत तीवर गुस्ता आ रहा है तो वह शायद इतनी effective नहीं होगी और person जो patient है वह cooperate करने के लिए participate करने के लिए महनत करने के लिए राजी है prepared है focus करने के लिए prepared है तब हम counseling में anger management कर सकते हैं जबरदस्ती पकड़के counseling नहीं कर सकते हैं counseling यह समझना पड़ेगा कई बर मरीज कई बर घरवाले आते हैं मरीज इस हलत में नहीं होता कि वह ठीक से बात भी कर पाए लेकिन कहते हैं इसकी counseling करिए तो उनको समझना जरूरी है हर किसी की counseling नहीं करनी होती कई बार counseling मना होती है कुछ cases में नुकसान भी कर सकती है और जब patient उसके भी criteria है कि क्या patient fit है counseling के लिए तो अगर patient fit है जिसमें से कुछ important criteria है कि वो cooperative है वो agree कर रहा है counseling जबरदस्ती नहीं कर सकते हैं तो unless court mandated हो जो कि western countries में court mandated counseling काफी चलन में है अब इंडिया में इतना चलन में नहीं है otherwise counseling के लिए willingness होनी बहुत ज़रूरी है पार्टिसिपेट करने का जजबा होना बहुत ज़रूरी है नहीं तो counseling कारगार नहीं होगी लेकिन अगर हम थोड़ी awareness बढ़ाएं स्टिगमा कम करें तो शायद बहुत लोग anger management से related counseling के लिए सामने आये और हम उनकी मदद करता मिल्कुल और हमारे पास देखे counselors हैं बहुत इसी case में और बहुत सारे जो पहलू है वो भी सामने आये हैं और इसमें एक पहलू ये भी सामने आया है कि अभी पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक का जा रहा है कि श्रद्धा और इस मामले में आफताब की लड़ाई इसलिए हुई थी क्योंकि वो शादी का दबाव बना रही थी शुरुवात में वो रिष्टे में खुश थे ये श्रद्धा के दोस्तों ने कहा है लेकिन बाद में लडाईया बढ़ती गए और श्रद्धा ने एक बर अपने दोस्तों को फोन कर बताया कि अगर इस रात में आफता नहीं कर पा रही थी कि उसके साथ हो क्या रहा है तो उस मामले को लेकर क्या कर सकते हैं क्या वाकर ये भी एक mental disorder हो सकता है या इसमें हम क्या उपाई कर सकते हैं देखे इसमें मैं ये कहूंगी कि कहीं शायद ये भी पक्कार नहीं है क्योंकि अब वो रही नहीं तो हम क्या बोले शायद उनकी उनमें maturity की कमी थी या वो emotions में बह गई जो उन्होंने जो red flags हमने discuss करें उन्हें ignore कर दिया कभी भी कोई भी criminal आम तोर पे suddenly एक दिन में criminal life बन जाता जैसे कहते हैं न तूत के पैर पालने में दिखते हैं तो ऐसे ही criminal की criminality और उसकी हरकते शुरू में दिखती हैं कई बार जो लोग बहुत अग्रेसिव होते हैं वो पब्लिक में पार्टी में बहुत pleasant लगते हैं close quarters में अगर आप आएं तो उनका aggression सामने आता है लेकिन अगर वो stage पे खड़े हैं तो वही अगरेशन stage की रौनक बढ़ाता है और वो पब्लिक को opposite जेंडर को अट्रैक करता है क्योंकि confidence उस वक्त उनका confidence देख रहा होता है उनके पास कोई oppose करने को नहीं होता कई बार इस तरह से होता है कि आप stage पर खड़े हो या किसी अथारिटी की position में पड़े हो तो आप बहुत प्लेजंट और confident लग रहे हो आपकी बात कोई काक नहीं रहा लेकिन जब आपकी भीवी ने आपसे आपकी गर्फिन ने आपसे बात काटी तो वही confidence aggression में बदल गया तो लड़कियों को यह चीज भी पहचानने की जरूरत है इस क्यूंकि हम इस में लड़का लड़की की बात करें तो इस चीज से हम अट्राक्ट हो रहे हैं वह उसे सिरफ एक atmosphere में एक environment में नहीं हर environment में test करके देखें कि क्या इनका behavior pervasive है क्या यह हर वाक उस तरह से बहुत कर रहे हैं ऐसा तो नहीं है कि public में he is very appealing लेकिन कर देखें हो गया कंकि अच्छा गा रहे हैं और इस तरह से यह भी हमने वेखा है कि बहुत अच्छी personality जो public platforms अच्छी लगती नहें परस毛 नहीं में वही उनका 항त हराब हो जाता और कई बर family members को women को वह चीज झेलनी पढ़ेखा और यह लोग विश्वास नहीं करते कि इतने अच्छे personality वाला इंसान क्यों ऐसा कर ही नहीं सकता तो हमें हर environment में उस इंसान को test करना है चीज को देखके infatuate नहीं होना और commitment देने से पहले धहरे रखें एक emotion पे नव भाए ठंडे दिमाग से अगर चीज़े स्टेबल है तभी act करें और अगर आपको कभी भी हलका भी खटक रहा है तो अपनी इनर वॉइस को दबाएं ना और अगें जैसे मैं आपको बोला कि पिक्चरों में glamorize किया जाता है कि जो parents love marriages के खिलाफ हैं वो कितने खराब हैं उनको क्रिमिनल्स की तरह portrait किया जाता है तो ऐसा हमेशा नहीं होता अगर parents कुछ समझा रहे हैं तो हम blindly कहें नहीं हमें इससे प्यार है और parents इस प्यार के खिलाफ हैं तो इनको अलग करो भाग जाओ ऐसा नहीं है कई बार parents हो सकता हमें compatibility issues समझा रहे हूं क्योंकि वह हमें बच्पन से जानते हैं उनको जादा experience है तो it's not always so but हम उनको discount नहीं कर सकते और पूरी तहना से ignore नहीं कर सकते और parents को respect देगे उनके भी opinion को सुनना चाहिए बिल्कुल मैं एक और जो बात सामने आई जिसा कि आपने discuss किया कि वैसे charming personality हो सकती है active हो सकते है conference जिभर पूर लेकिन reality कुछ और हो सकती है ऐसा ही इस case में भी हुआ है आफ़ताप की आप Instagram profile अगर देखेंगे social media पर और media reports के मताबिक तो वो feminism को promote करता था environment को लेकर बहुत सारी post उसने की थी और इस murder के बाद भी यह report सामने आई है कि उसने और लड़कों को डेट किया है उसी confidence के साथ वो बाहर गया और जब उससे पूछा गया कि श्रदा काहा है तो उसने कहा कि वो मुझे जबरा करकर चली गई है यानि कि वो जो दिखा रहा था वो नहीं था और इसमें वही बाद जो आपने कहीं वो सामने आती है कि आफताब ने सिर्फ यहां पर हत्या नहीं की बल्कि उसको चुपाने की कोशिश भी की वो था कुछ और उसने दिखाया कुछ और देखिए अगर कोई इनसान इस तरह से कर रहा है अपने को हाइड कर रहा है या मैनिपलेट कर रहा है तो हीस कॉंशिए उनको पूरा होश है तो ऐसा नहीं है मतलब इससे यह लगता है कि जैसे आपने मुझे शुरू में पूछा था कि यह प्लैंड था यह इंपल्सिव थ और हमें किसी से भी आसोसियेट होने से पहले बैग्राउंड उनका पास्ट बीहेवियर उनका दूसरे लोगों के साथ बीहेवियर वो सारी चीजे हमें गेज करनी बहुत ज़रूरी है मिलकुल मैं एक आखरी सवाल आपसे क्योंकि यहां शुरद्धा जो थी हमने डिस्कुस भी किया कि emotions बहुत जगा हावी हो गए थे और वो उस रिष्टे से निकल नहीं पा रहे थी तो आज के युगाओं के बारे में आप क्या कहना चाहेंगी या क्या संदेश उनको देना चाहेंगी कि यह बहुत सारे रिष्टों में देखा गया है लिवन रिलेशन्चिप ही नहीं बल्कि बहुत सारे ऐसे रिष्टे हैं जहां पर हम भावनाओं में बह जाते हैं और वही बाद में हमें एहसास कराती हैं कि हमने कितनी बड़ी गलती कर दी अगर वक्त पर डिसि प्रेंट्स की सहमती से मिलो किसी पार्टनर को एक्स्टोर करो पेरेंट्स के साथ फ्रेंड्स के साथ डिसकस करो और आप बहागने की जरूरत नहीं पड़े सबके इंप अपने बुद्धी अपने अंदर रखो आप यह परवरिश का इसमें रोल है मीडिया का भी रोल है कि thinking कैसे develop होती है कि आपको भाग के love marriage so quality भाग के love marriage करें उसकी ज़रूरत ना पड़े अगर love marriage भी हो रही है तो discuss करके सहमती से अगर हो पाए तो उसमें क्या गलत है जिस society में हम पले बड़े हैं और जिस society में हम रह रहे हैं अगर जिससे हम प्यार करते हैं वो उसमें compatible नहीं है तो कहीं वो हमारे एक बहुत important हिस्ते से हमारी जिन्गी के एहम पहलू के साथ ही compatible नहीं है यह अपने आप में एक खटकने वाली चीज है तो अगर वो हमारी society के साथ integrate नहीं हो पा रहा है जिसके लिए हम हमें problem नहीं है उसके आने के बाद हमें problem हुई तो हमें यह सोचना चाहिए यह कुछ गढ़बढ़ है यह मेरी society के साथ क्यों integrate नहीं हो रहा मुझे भागने की जरूरत क्यों पढ़ रही है कहीं आपसी राय counseling sessions relationship के भी counseling sessions family sessions होते हैं उनकी help लीजिए अगर parents के कुछ apprehension से कुछ है लेकिन love और arranged marriage वाला जो concept है कि arranged marriage हुई तो कई बार youngsters बड़े दुखी होते हैं अरे मेरी तो arranged marriage हुई मुझे तो love marriage करनी है love marriage वाले सोचते उनोंने बहुत बड़ी बड़ा काम करा कुछ achievement किया लेकिन कई बार love marriages के बाद ऐसा लगता है कि raw में बहके emotions में बहके love marriage कर ली लेकिन कई ऐसे लोग OPD में एक साल बाद आते हैं कि मैंने उसमें expectations बहुत जादा होती हैं कि मैंने तो मर्जी के खिलाफ घरवालों की मर्जी के खिलाफ कदम उठाया तो तुम मेरे लिए यह क्यों नहीं कर रहे और वाइसे वरसा तो उस चीज में वह कई बार compatibility नहीं देखते compatibility देखने के लिए आपको अपना social समाज वह सब भी जरूरी है उसे पूरी तरह से अपने culture को पूरी तरह से इग्नॉर नहीं कर सकते और कहीं लग अरेंज के बीच में सेल्फ अरेंज की तरफ अगर हम मूफ करें उसे acceptance दे तो वह better होगा सभी के लिए better होगा इस तरह के incidences हम avoid कर पाएंगे बिल्कुल भावराओं में ना वहकर सही गलत का फैसला हम पेशिंस से करें और सोत समझ कर हैं फैसला लें जिसमें कुछ लोग हो जिनकी राय भी काफी जरूरी होती है counseling या पर अपने आजपास के जो लोग हैं जिन पर हम भरोसा कर सकते हैं उनकी राय भी फिलाल हमिका जी बहुत-बहुत धनेवाद हमें इस इस मामले पर कुछ बाते बताने के लिए कुछ डिसकस करने के लिए उमीद करतियों की दर्शकों को जो भी देख रहे हैं इससे फायदा जरूर होगा फिलाल के लिए आपका बहुत-बहुत धनेवाद और इस वीडियो में इतना ही तमाम और इस तरह की इस के लिए लिए अपनों देख रहे हैं